नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। महादेव जो देवों के देव है, इस समस्त संसार के कण कण में बसी हुई असीम ऊर्जा शिव ही है। शिव ही आदि है और शिव ही अनंत है। शिव जी को भोलेनाथ भी कहा जाता है, क्योंकि वे अपने भक्तों में किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं करते। भक्त चाहे दानव हो या देवता हो, मानव हो या पशु हो, वे सभी पर समान कृपा बरसाते हैं, इसलिए उन्हें पशुपतिनाथ कहा जाता है। शिव जी अपने सच्चे भक्तों की परीक्षा भी लेते हैं और उचित समय आने पर उसकी मनोकामना भी पूर्ण करते हैं। यूं कहे तो पुराणों के अनुसार शिव जी अपने भक्त की कठोर परीक्षा लेते हैं। प्राचीन ग्रंथ में इसके कई प्रमाण मिलते हैं। क्या आप भी शिव जी को मानते हैं तो हमें कमेंट में जरूर बताएं। आज हम आपको बताने जा रहे हैं ऐसे व्यक्ति के बारे में, अगर किसी व्यक्ति में ऐसे लक्षण दिखाई दे तो समझ लेना चाहिए कि उस पर देवाधिदेव महादेव की कृपा है, क्योंकि महादेव की कृपा से ही व्यक्ति के अंदर ऐसे लक्षण दिखाई देते हैं। अगर आपके भी अंदर ऐसे लक्षण दिखाई दे तो कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, सभी मानव, पशु, पक्षी और जीव जंतुओं में महादेव का वास है, परंतु जन्म लेने के पश्चात व्यक्ति के कर्मों के आधार पर उसका भाग्य बनता है। उसी प्रकार अच्छे कर्मों से महादेव की कृपा प्राप्त व्यक्ति के स्वभाव में और शरीर में ऐसे लक्षण दिखाई देते हैं। आइए आपको बताते हैं कैसे होते हैं महादेव की कृपा प्राप्त व्यक्ति। कहा गया है कि जिसके सर पर महाकाल का हाथ होता है उसका मृत्यु भी कुछ बिगाड़ नहीं सकती है। नंबर वन, परोपकारी। महादेव के प्रिय व्यक्ति के अंदर परोपकार का सबसे बड़ा गुण होता है। वे कभी अपने बारे में नहीं सोचते, सदैव दूसरों की सहायता के लिए तत्पर रहते हैं। चाहे खुद का कितना भी बड़ा काम क्यों न हो, अगर कोई सहायता मांगता है तो किसी को ना नहीं कह सकते, क्योंकि इन्हें दूसरों का दिल दुखाना पसंद नहीं होता। अगर गलती से किसी को बुरा भी लगता है तो तुरंत पश्चाताप कर लेते हैं। इसी कारण ये लोग महादेव के सबसे प्रिय होते हैं। दूसरा गुण, पशु प्रेमी। महादेव के प्रिय व्यक्ति मांसाहार से कोसों दूर रहते हैं। ये ना तो किसी प्राणी को कष्ट देते हैं और ना ही किसी प्राणी को कष्ट में देख सकते हैं। इनका सबसे प्रिय पशु है गाय। इन्हें गौ माता से सबसे अधिक प्रेम होता है। साथ ही इन्हें कुत्ते भी बहुत अधिक प्रिय होते हैं। इन्हें कुत्ता दिखते ही उसे कुछ खिलाने का मन करता है, इसलिए द्वार पर आई गाय अथवा कुत्ते को रोटी अवश्य डालते हैं। शिवजी के अवतार खंडोबा का प्रिय पशु कुत्ता है। इसी कारण इन लोगों पर खंडोबा की कृपा बनी हुई होती है। आगे चलकर ये लोग समाज कार्य में नाम कमाते हैं और लोग इन्हें बहुत सम्मान देते हैं। तीसरा गुण, हिंसा विरोधी। महाकाल के भक्त हिंसा करना कतई पसंद नहीं करते और ना ही कभी हिंसा को बर्दाश्त करते हैं। किसी के साथ हिंसा हो तो इन्हें बहुत दुख होता है। ये लोग अपने से कमजोर लोगों पर कभी अत्याचार नहीं करते और अपने बल पर कभी घमंड नहीं करते। जबरन किसी के साथ दुश्मनी करना पसंद नहीं करते, परंतु अगर क्रूर व्यक्ति इनके साथ भिड़ जाता है तो पीछे नहीं हटते, डटकर सामना करते हैं। इसी कारण इन्हें क्रोधी स्वभाव का बताया जाता है। चौथा गुण, दया का भाव। महादेव के प्रिय व्यक्ति में दया का भाव होता है। ये कभी लालच नहीं करते, मिष्टान्न का आनंद स्वयं नहीं उठाते, दूसरों में बांटकर स्वयं थोड़े से में ही संतुष्ट हो जाते हैं। किसी को धन की आवश्यकता पड़ती है तो उसकी मदद कर ही देते हैं। बीमार लोगों की मदद करने से इनके मन को शांति मिलती है। जब भी कोई परिजन मुसीबत में हो तो सबसे पहले इन्हीं से मदद मांगने आते हैं, क्योंकि इनका स्वभाव सब पर दया करने वाला होता है। पांचवी बात, स्त्रियों का सम्मान। महादेव के प्रिय व्यक्ति स्त्रियों पर कभी हाथ नहीं उठाते और न ही उन्हें अपशब्द में बात करते हैं। इसी कारण महिलाएं इनका बहुत सम्मान करती है। स्त्रियों को देखकर इनके मन में बुरे विचार नहीं आते, ये उन्हें आदर की भावना से देखते हैं। महादेव के प्रिय व्यक्ति अन्न का सम्मान करने वाले होते हैं। ये कभी अपने अन्न का अपव्यय नहीं करते। और अंतिम बात यह है कि महादेव के भक्त स्वभाव से भोले होते हैं। इनके मन में किसी भी प्रकार की ऊंच नीच नहीं रहती। ये सभी को समान दृष्टि से देखते हैं, भले ही लोग इनका कितना भी फायदा उठा ले। ये महादेव पर विश्वास रखकर अपने कार्य में लगे रहते हैं, जानबूझकर किसी का नुकसान नहीं करते। तो दोस्तों, ये थे महादेव के प्रिय व्यक्ति के लक्षण। अगर आपके भी अंदर ऐसे लक्षण है तो महादेव की कृपा आप पर बनी हुई है और आपकी मनोकामना महादेव एक न एक दिन अवश्य पूर्ण करेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद करता हूँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।